अध्याय सात, सर्वनाम, अध्ययन बिंदु, सर्वनाम सर्वनाम के भेद, अध्याय विवरण, नाम के स्थान पर हम कुछ शब्द बोलते हैं। नाम के स्थान पर बोले जाने वाले शब्द सर्वनाम कहलाते हैं। कभी-कभी हम किसी अन्य का नाम लिए बिना अपनी बात कहते हैं, जैसे, आप खाना खा लीजिए, तुम देर से क्यों आई हो? यहाँ वाक्यों में नाम के स्थान पर आप और तुम का प्रयोग किया गया है। नाम संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाने वाले शब्द सर्वनाम कहलाते हैं। विशेष, जिस प्रकार संज्ञा शब्दों के एक वचन तथा बहुवचन होते हैं, उसी प्रकार सर्वनाम शब्दों के भी एक वचन तथा बहुवचन होते हैं, जैसे एक वचन, बहुवचन, मैं, हम, तुम, तुम सब, वह, वे, किसे, किन्हें, तू, तुम, आप, आप लोग, यह, ये, उसे, उन्हें। सर्वनाम के भेद। सर्वनाम के छह भेद हैं। पहला पुरुषवाचक सर्वनाम, दूसरा निश्चयवाचक सर्वनाम, तीसरा अनिश्चयवाचक सर्वनाम, चौथा प्रश्नवाचक सर्वनाम, पांचवा संबंधवाचक सर्वनाम, छह निजवाचक सर्वनाम। पुरुषवाचक सर्वनाम। जिन सर्वनाम शब्दों से सुनने वाले, बोलने वाले या अन्य किसी व्यक्ति का बोध होता है, उन्हें पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे तुम, मैं, वह, हम आदि। मैं खेलने जा रहा हूँ। निश्चयवाचक सर्वनाम। जिन सर्वनाम शब्दों से किसी निश्चित व्यक्ति, वस्तु अथवा स्थान का बोध होता है, उन्हें निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे यह, वह, उसका, इसने आदि। वह बहुत अच्छा अभिनय करता है। अनिश्चयवाचक सर्वनाम। जिन सर्वनाम शब्दों से किसी निश्चित व्यक्ति, वस्तु अथवा स्थान का बोध ना हो, उन्हें अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे कोई, कुछ, कहीं, किसी आदि। देखो बाहर कोई आया है। प्रश्नवाचक सर्वनाम। जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग प्रश्न पूछने के लिए किया जाता है, उन्हें प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे कौन, क्या, कहाँ, किसने आदि। बेटा तुम कौन हो?
संबंधवाचक सर्वनाम, जिन सर्वनाम शब्दों का दूसरे सर्वनाम शब्दों से संबंध प्रकट होता है, उन्हें संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं, जैसे जैसा वैसा, जो वो आदि, जैसा करोगे वैसा भरोगे। निजवाचक सर्वनाम, जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग काम करने वाला अपने लिए करता है, उन्हें निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे खुद, स्वयं, अपने आप आदि। अपना काम स्वयं करो। आओ दोहराएँ, जिन शब्दों का प्रयोग संज्ञा के स्थान पर किया जाता है, उन्हें सर्वनाम कहते हैं। सर्वनाम के छह भेद होते हैं। पुरुषवाचक, निश्चयवाचक, अनिश्चयवाचक, प्रश्नवाचक, संबंधवाचक तथा निजवाचक सर्वनाम।